एक प्रगति है ना, दिख रही है ना। ये बात मुख्य गृह मंत्री को भी हमने अवगत कराया, तो उन्होंने कहा नहीं बिल्कुल हम, हम बोलते हैं, नीचे जो है वो आवे रिपोर्ट, यहाँ यहाँ हम लोग हैं। तो एक दिख रहा है ना कि आवश्यकता जितना हमको है उतना उधर है। कल तक हम कमजोर दिखते थे, हमारी आवश्यकता कम दिखती थी, तो आज वो चीजें लोग देने के लिए तैयार हैं, तो हम लेने में कहीं पीछे रहे।
एक गाना आप बहुत गाया करते थे एक ज़माने में कि चल सन्यासी मंदिर में, वो गाना अब नहीं गा रहे हैं, अब उसके आगे की लाइनें गाएंगे, तेरा चिमटा मेरी चूड़ियां दोनों साथ बजाएंगे और साथ साथ अब गाएंगे। आगे आने वाली राजनीति इसी पे चलेगी।
देखिए, चुनाव में जुमला बोला जाता है, चुनाव में कुछ जुमले बोले जाते हैं वोट लेने के लिए, समझ रहे हैं ना। <laughs>
अच्छा, एक सवाल और था, आपकी पार्टी से विधायक हैं अब्बास अंसारी, बड़ी चर्चा है कि अब्बास अंसारी, आप तो भाजपा में शामिल हो गए, जो आरोप लगाए जा रहे थे उन लोगों की तरफ से कि हमारे ऊपर जुल्म हो रहे हैं, ज़्यादतियाँ हो रही हैं, परिवार को परेशान किया जा रहा है, संपत्तियाँ कुर्क की जा रही हैं, तो क्या इन सब चीज़ों पे भी अंकुश लगेगा? आपके पार्टी के विधायक हैं, आपका समझौता हुआ, उनका हुआ या नहीं हुआ?
देखिए, वो न्यायालय के आदेश पर जो कार्रवाई हो रही है उसमें कोई, कोई भी सरकार कुछ नहीं कर सकती, चाहे हमारी सरकार हो चाहे किसी की सरकार हो। रही बात, वो जेल में है और वो हमारी पार्टी से विधायक हैं, लेकिन जो तेरह सीटें अखिलेश जी ने हमको दी थी उसी में वो भी प्रत्याशी हैं। अखिलेश जी ने कहा कि इनको भी आप अपने सिंबल से लड़ा दो, जो आपका तीन परसेंट का मानक है मान्यता प्राप्त दल होने का, तो उसमें ये जीत जाएंगे, हो जाएगा। तो ये उनके प्रत्याशी हैं, अभी वो जेल में हैं, हमारी इधर बात नहीं हुई। अब अखिलेश जी धमकी दे ही रहे हैं, सुन ही नहीं रहे हैं कि अकेले रह जाएंगे।
हम्म।
<laughs> तो, तो, तो इशारा तो यही है ना कि हमारे जो साथी हैं हम अपने पास रख लेंगे, Rajbhar जी रह जाओगे अकेले, यही ना कह रहे हैं वो। जो धमकी भरा हम अब देखा है आपके चैनल पे और चैनल पे भी देखा, यही वो कह रहे हैं। तो हम तो स्वागत करते हैं।
तो रिश्ता तोड़ दिया आपने मुख्तार अंसारी और अब्बास अंसारी से। एक ज़माने में तो आपके दोस्त हुआ करते थे, मुख्तार अंसारी भी, उनके बेटे भी आपके पास आते थे, चुनाव भी आप ही ने लड़ाया कोशिश करके, तो अब क्या ये माना जाए कि रिश्ता टूट चुका है उन लोगों से, सरकार से रिश्ता जुड़ने के बाद?
देखिए, रिश्ता किसी का टूटता नहीं है। देखिए, राजनीति अपनी अलग अलग है, रिश्ता हमारा सबसे है। कौन व्यक्ति है जिससे रिश्ता हमारा ना हो? हमारा रिश्ता नहीं है mayawati जी से, हमारा रिश्ता अखिलेश जी के यहाँ नहीं है। ठीक है, अखिलेश जी नाराज हैं, वहाँ सौ लोग हमारे समर्थक हैं, हमारा जैसा कांग्रेस में नहीं है, सैकड़ों लोग वहाँ हैं। हम भाजपा के साथ नहीं थे तभी हमारा रिश्ता था ना, दर्जन भर मंत्रियों से रिश्ता था, प्रदेश अध्यक्ष से रिश्ता था, सारे लोगों से रिश्ता था। हर दुनिया में हम सलाम करने वाले तो रख ही लिए हैं और सलाम करते हैं और मिलते जुलते रहते हैं।
तो इनके ऊपर जुल्म ज़्यादतियाँ बंद होंगी कि या नहीं होंगी जो आरोप लगाए गए हैं पहले इन लोगों की तरफ से?
पहले पावर तो मिले तब ना विचार किया जाए।
अच्छा, पावर, पावर में आने के लिए अभी पावर
अरे बिना पावर का बल्ब कैसे जलेगा भैया?
<laughs> बिना पावर के बल्ब नहीं जलेगा।